Hey everyone, welcome to Raj Economics and Commerce classes. मैं हूं नीरज कुमार और आ गया हूं लास्ट सेक्शन लेकर के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 2022 का जो मैं डिस्कशन कर रहा था उसका जो बचा हुआ क्वेश्चन 15 था 86 से 100 तक, उसको डिस्कस करने। ठीक है, अगर आप एग्जाम दे रहे हैं, है ना, 2024 में सीयूईटी पीजी का, तो ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कृपया करके पूरा का पूरा वीडियोस देख लीजिए, जो भी मैंने क्वेश्चन करवाया है, बाकी क्वेश्चंस मैं पूरा डिस्कस कर चुका हूं। अगर आप नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, है ना, जा करके बाकी क्वेश्चंस को भी देख लीजिएगा, काफी हेल्प मिलेगा आपको एग्जाम में, है ना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 86 है, कहता है दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, क्या है? स्टेटमेंट 1 कह रहा है the main features of the industrial policy 1991 include ex-, uh, abolition of industrial licensing, diminishing the role of public sector, MRTP limit scrapped, condition on entry of foreign investment and technology liberalized and so on. बिल्कुल एकदम का एकदम सही है, पूरा आपको एक थ्योरी पढ़ा दिया, मतलब पूरा का पूरा एक कंसेप्ट बता दिया आपको, है ना। मतलब जो 1991 का जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी था ना, पहले क्या था, इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग बहुत बड़ा मतलब चल रहा था। 1956 में जब इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन आया, वहां इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग की बात की गई, ठीक है, वहां पे पब्लिक सेक्टर के रोल को बहुत बढ़ा चढ़ा के दिखाया गया, ठीक है। दिख रहा था कि जो इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग बहुत बाधा बन रहा है, लिबरलाइजेशन वगैरह नहीं है, है ना। तो 1991 में एक्चुअली में एक कंसेप्ट आया था, क्या, एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। इसके तहत क्या किया गया, लाइसेंसिंग कम किया गया, एमआरटीपी लिमिट जो था उसको बढ़ाया गया, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर्स को प्रलोभ मतलब लाया गया, यहाँ पे बुलाया गया, भाई आप आइए, उन लोगों को कई, कई ज्यादा अट्रैक्टिव, अ, ऑफर्स दिए गए, है ना। तो ये सब चीजें था 1991 में, तो ये हमारा सही है। Statement 2, the first industrial policy resolution was issued on, uh, 1951, गलत है। पहला इंडस्ट्रियल पॉलिसी इंडिया में आजादी के बाद 1948 में आया था और 1956 में इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन आया था, ठीक है। तो statement 1 is correct but the statement 2 is wrong, right. चलिए नेक्स्ट ऑप्शन नंबर या क्वेश्चन है 83, 87, सॉरी, तो 87 नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है जी, 87 हमारा कह रहा है मैच करने नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम, मतलब रूरल एरियाज के जो लोग थे, है ना, उनको रोजगार देने के लिए प्रावधान की गई, कब, 1980 में, ठीक है, इसका ऑप्शन 2 होगा, राइट। तो कन्या समृद्धि योजना बेटियों के लिए लाया गया योजना है हमारा, ठीक है, ये कब लाया गया, 2015 में, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर 4 होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अ।
हाँ सत्तासी, तो कहीं मिल रहा है मैच, ऐसा कर रहा है, बिल्कुल मैच कर रहा है। देखिए तो एक ही ऑप्शन तो मैच कर रहा है सर, ऑप्शन नंबर थ्री, पहला का दूसरा मतलब 1980, फिर 2015, उसके बाद जो food, food for work programme ये 2001 में लाया गया, और rural landless employment guarantee programme ये लाया गया था 1983 में। ठीक है, क्लियर, तुम्हारा ऑप्शन थ्री करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 88, who propounded the jail cost of living method. देखिए ये मेथड दादा भाई नौरोजी के द्वारा लाया गया था, फर्स्ट टाइम इन्होंने ही, है ना, वेल्थ ड्रेन का कंसेप्ट दिया था कि जो ब्रिटिशर्स थे इंडिया से क्या कर रहे थे, वेल्थ ले जा रहे थे, वो तो काफी विकास कर रहा था, इंडिया विकास नहीं कर रहा था। ठीक है, इन्होंने नेशनल इनकम वगैरह, पर कैपिटा इनकम वगैरह को भी सबसे पहले मतलब एस्टिमेट किए थे। ठीक है, तो दादा भाई नौरोजी हमारे यहाँ पर आंसर होगा। 89 नंबर है, consider the following statement regarding the argument of free trade. Free trade का मतलब होता है विदाउट बैरियर, है ना, ट्रेड विदाउट बैरियर, है ना। तो क्या है, अब free trade leads to maximisation of output, income and employment, बिल्कुल ये करेक्ट है हमारा। ठीक है, कहता है जब फ्री ट्रेड होता है ना तो इसमें क्या होता है ना, हर एक प्रोड्यूसर अपने आउटपुट को मैक्सिमम करता है, इनकम को मैक्सिमम करता है, एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाता है। फ्री ट्रेड प्रिवेंट्स मोनोपोली, बिल्कुल सही है। अगर फ्री ट्रेड है, कोई भी ट्रेड कर सकता है, तो कोई एक पर्टिकुलर मोनोपोली वहाँ नहीं बना पाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है free trade protect domestic industry, नहीं ये गलत है, डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है। ठीक है, फ्री ट्रेड फेवर्स मोनोपोली नहीं, ये तो प्रिवेंट करता है। तो ऑप्शन ए और बी केवल सही हमारा होगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, चलिए आगे, the core principle of multilateral trading system. देखिए मल्टीलेटरल ट्रेडिंग सिस्टम जो है इसके बारे में कहा जाता है कि जो कई देश है ना बिना डिस्क्रिमिनेशन किए है ना जब अपना ट्रेड करते तो वो होता है नॉन ये मल्टीलेटरल ट्रेडिंग सिस्टम। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा जो है ना ये प्रिंसिपल याद रख लीजिएगा, नॉन डिस्क्रिमिनेशन की बात करता है, रेसिप्रोसिटी की बात करता है, डोमेस्टिक सेफगार्ड की बात करता है, प्रोटेक्शन इसकी बात नहीं करता है। तो हमारा ए बी डी कहीं है ऑप्शन वन में, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है 91 कहता है India has a big potential demographic dividend. बिल्कुल इंडिया के पास डेमोग्राफिक डिविडेंड का जो पोटेंशियल बहुत जबरदस्त है। इकोनॉमिक क्या है ना, यहाँ पे वर्किंग एज ग्रुप बहुत ज्यादा है, सही बात है। ऑप्शन रीजन है India population growth rate is declining, ये सही तो है बट इसको एक्सप्लेन नहीं करता है। तो हमारा क्या होगा, दो होगा, both A are correct but R is not the correct explanation of A.
देखिए मैं क्वेश्चन करवा करके ना, मैं कोशिश कर रहा हूं कि 11 तारीख को, 11 मार्च को मैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 100 क्वेश्चन में लेकर के आऊंगा आप लोगों के लिए। वो वीडियो जरूर देखिएगा, वो प्रीवियस ईयर से नहीं रहेगा, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मुझे लगता है मैं उसे अपलोड करने वाला हूं, ठीक है। तो कृपया करके कनेक्टेड रहिएगा, दोस्तों से शेयर कीजिएगा। 11 तारीख को जैसे आएगा पूरा वीडियो एक बार देख लीजिएगा। आप, आपने अगर स्टडी कर लिया सारा का सारा रिकॉल हो जाएगा, ताकि आप 12 तारीख को एग्जाम में जाओ और फोड़ डालो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है 92, कहता है कॉमन रिसोर्स इज राइवल। देखिए कॉमन रिसोर्स गुड्स ऐसे गुड्स को बोलते हैं जिसका अगर एक कोई कंजम्पशन करे दूसरों के लिए अवेलेबिलिटी घटती है, लेकिन आप किसी को कंजम्पशन से रोक नहीं सकते हो। मतलब एक पॉन्ड है, मतलब एक तालाब है, है ना, वहां पर आप मछली कोई पकड़ रहा है, ठीक है, तो मछली निकाल लेगा दूसरों के लिए तो घट जाएगा मछली ना, लेकिन किसी को रोक नहीं सकते अगर पब्लिक तालाब है तो, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट सही है हमारा। अब public good is non rival and non excludable, बिल्कुल पब्लिक गुड से किसी एक के कंजम्पशन से दूसरों के लिए घटती नहीं है, और नॉन एक्सक्लूडेबल का मतलब होता है किसी कंजम्पशन से आप रोक भी नहीं सकते। दोनों स्टेटमेंट सही है, both the statement 1 and 2 are correct, clear. चलिए 93, fiscal policy relates the government decision in respect to. Fiscal policy ऐसे पॉलिसी जो गवर्नमेंट अप्लाई करती है ताकि इकोनॉमी में स्टेबिलिटी बनी रहे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। टैक्सेशन बिल्कुल गवर्नमेंट का काम है, गवर्नमेंट स्पेंडिंग ये भी सरकार का काम है, गवर्नमेंट बोरोइंग ये भी है, ये सारे के सारे फिस्कल पॉलिसी का टूल है। रेपो रेट मॉनेटरी पॉलिसी का टूल है, फिस्कल का नहीं, ठीक है। तो फिस्कल में taxation, government spending, government borrowing आएगा, ठीक है। मतलब सरकार के द्वारा जो वर्क किया जाता है for, uh, price stability, for the steady growth rate of the economy, उसको मेंटेन करने के लिए, ठीक है, ये फिस्कल पॉलिसी होता है। तो ए बी सी तीनों होगा, ऑप्शन नंबर 2 ए बी सी ओनली, ठीक है। 94 नंबर क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा एरर लगा था, मैंने उसे इंक्लूड नहीं किया है, ठीक है। The first derivative of x का पावर x, देखिए मान लीजिए y इक्वल्स x का पावर x है, तो टेकिंग log बोथ साइड क्या होगा, log y equals log x का पावर x, है ना, तो क्या हो जाएगा log y equals x into log x, clear है। तो यहां देखिए डिफ्रेंशिएट करेंगे x के रिस्पेक्ट में क्या होगा, log y का 1 by y into dy by dx लिखना पड़ेगा, और इधर प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, एक बार x बाहर रहेगा, log x का डिफ्रेंसिएशन 1 बाय x होगा, प्लस एक बार log x बाहर रहेगा, x का 1 होगा डिफ्रेंसिएशन, क्या हो गया, यहां से x x कैंसिल हो गया, तो dy by dx क्या होगा, y उधर चला गया तो y into 1 plus log x बचेगा। यहाँ y का मतलब क्या है, x का power x into 1 plus log x। तो ऑप्शन हमारा ये हो, कहीं है, बिल्कुल है ऑप्शन नंबर 4, this is the correct answer, ठीक है। चलिए सिंपल डिफरेंशिएशन से सवाल था, तो बना ही सकते हैं आप easily. Expected value of X, probability distribution function दिया हुआ है हमारे पास यहाँ पे, है ना। प्रोबेबिलिटी इसका क्या निकालना है, expectation, expected value of X. देखिए एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ एक्स का फॉर्मूला होगा sigma X into probability of X, ठीक है। तो सबसे पहले X into probability of X जो है इसको मल्टीप्लाई करते हैं दोनों को, कितना हुआ 0.75, इधर मल्टीप्लाई करें कितना होगा 3.00, इधर क्या होगा पांच लाख फोर बाईस दो टू पॉइंट टू फाइव, चेक कर लीजिएगा 200, हाँ ठीक है। सबको जोड़ देते हैं कितना होगा, सबको ऐड कीजिए 0.75 प्लस 3 प्लस 2.25, है ना, मिला जुला के आ गया 6, आंसर है बिल्कुल ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। चलिए 97 स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। देखो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बेसिकली क्या होता है, जब हमारे पास है ना कंटिन्यूअस रैंडम वेरिएबल होता है, ठीक है, कंटिन्यूअस वेरिएबल है ना, तो वहां पे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का यूज होता है। और स्टैंडर्ड नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होता है जहां पे स्टैंडर्ड डेविएशन 1 मीन 0 होता है, ठीक है। तो ऑप्शन 2 होगा आंसर, है ना। मीन क्या होगा, 0 होगा, स्टैंडर्ड डेविएशन वेरिएंस दोनों का दोनों 1 ही होता है, ठीक है। क्योंकि देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा 1, वेरिएंस होता है स्टैंडर्ड का स्क्वायर, तो 1 का स्क्वायर करेंगे 1 ही होगा ना, तो मीन 0, स्टैंडर्ड डेविएशन एंड वेरिएंस 1, ठीक है। चलिए 98 देखिए एफआरबीएम एक्ट है ना, फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी रिलेटेड एक्ट था ये, ये मैंने अपलोड किया वीडियो में, अगर आप लोग अभी तक इसको नहीं देखें तो जाकर के एक बार वीडियो देख सकते हैं, कौन सा पता है, मेरे प्लेलिस्ट में जाइएगा, इंडियन इकोनॉमी भारतीय अर्थव्यवस्था लिखा हुआ होगा, उसमें एफआरबीएम एक्ट के बारे में दिया गया है। इसमें ना फिस्कल पॉलिसी का सीलिंग लिया गया था कि 3% तक जाने देना है, उससे ज्यादा नहीं, ठीक है। चलिए 99 the locus of combination of output interest rate where the assets market, asset market मतलब मनी मार्केट, फाइनेंशियल मार्केट, ठीक है, क्लियर। तो मनी मार्केट को कौन डील करता है, एलएम कर्व डील करता है, आईएस कर्व गुड्स मार्केट की बात करता है, बीपी तो बैलेंस ऑफ पेमेंट कर्व होता है, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, starting from the earliest arrange the following in chronological order, arrange करना है, ठीक है। तो सबके थोड़ा डेट दिया हुआ है, देखिए गोल्ड स्टैंडर्ड मैकेनिज्म जो है 1870 शुरू हुआ, चलते रहा, बीच बीच में आया, फिर हटा, है ना। ग्रेट डिप्रेशन 1929 से 39 तक चला था। ईस्ट एशिया क्राइसिस 1997-98 में आया। ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस 2007-8 में आया था, ठीक है। तो अगर हम क्रोनोलॉजी अरेंज करे जाएं, ठीक है, तो क्या होगा, सबसे पहले आया गोल्ड स्टैंडर्ड मैकेनिज्म, पहले ये आया, फिर ग्रेट डिप्रेशन, फिर ईस्ट एशिया क्राइसिस, फिर ग्लोबल, है ना। तो देखिए तो डी सी बी ए है, बिल्कुल ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। तो ये था आपका टोटल 100 क्वेश्चन का डिस्कशन, है ना।
कोई दिक्कत नहीं? चलिए, अगर आप पहले वाला वीडियो नहीं देखें देख लीजिएगा, है ना। 2023 का जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है मैं उसको डील करूंगा कल, ठीक है। और उसके बाद जो है मेरा जो इंपॉर्टेंट, अ, एमसीक्यू मैंने जो बनाया है हंड-, 100 क्वेश्चंस का है, मैं उनसे डिस्कस करूंगा, 11 तारीख को आपके बीच में ले आऊंगा मैं, ठीक है। तो आज कहीं तक मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।